तो पियारे विद्यार्थियों मैं थोड़ा सब्दा अपने योटूब चैनल ते बहुत बस स्वागत करना हैं असे अज दी इस वीडियो ते विच्छ गेर दे नाल सबंदित इंपोर्टेंट मल्टीपल चॉइस कोशन जड़े हैं डिस्कुस करना जा रहे हैं ते वीडियो सब्सक्राइब करो तो इस दे नाली बेल लाइक हर्ण करो कि हरी इन्फरमेटी वीडियो दे नोटिफिकेशन तड़नू सब तो पहला पहुंच सके तो इस दे नाली शुरू करते हैं कोश्चन नंबर वान जो दुसी से करीने दिख सबकें फ्यूज इस एए फ्यूज की है इस ज़ेड़ा राइट टांस रहाजी ऑप्शिन फर्स आज रहुजंग फ्यूज एक प्रोटेक्टीव डिवाइस, इस सरक्ट नो गरढे है, इस करके नो गया प्रोटेक्टीव डिवाइस, उस तो बात नेक्स्ट कोश्न है, कोश्न नमबर सेकंड आगा है, जिससे लिएक क कंट्रोलिंग डिवाइस है सरकट इंटरॉप्टिंग डिवाइस है जब क्रंट लिम्टिंग डिवाइस है ज़ा जड़ा राइट आंस रहा है जड़ा सरकट ब्रेकर है वो सरकट इंटरॉप्टिंग डिवाइस है जनी कि सरकट नूँ ब्रेक करना से इंटरॉप्टिंग दा इंटरॉप्ट करने वाला डिवाइस है जिस इत्थे हैसी ON और OFF कर दे है सरकट ब्रेक करने जहने कि सरकट दा कंटेक्ट बनान वास्ते और सरकट दा कंटेक्ट तोड़न वास्ते हैसी जड़े सरकट ब्रेक कर जड़ा यूज कर दे हैं ति option second is the right answer उस तो बाद आगया next question है कि isolator isolator is designed to open a circuit जड़ा isolator है उन्हों उसी किस सरे डिजाइन किता है किस condition दे विच उन्हों उसी open कर दे हैं ज़ों circuit दे full load दे ताउपन कर दे हैं ज़ा normal condition दे running चर ले हैं ताउपन कर दे हैं ज़ा non load दी condition दे जाना विच्च कोई नहीं तो इसे जड़ा right answer है जी ओ आजाना है कि जड़ा isolator है वो असी use open दो कर दे हैं ज़ों non load होए यानि कि circuit दे उपर ज़ों दो load ना होए ज़ों आज़ों isolator नो use कर दे हैं तो question है कि isolator नो design किता जंद है open a circuit किस condition बेच आसी open कर दे हैं no load condition दे विच दे option third is the right answer आगया उस वाद next question है question number 4 है जिस दे विच है कि under normal operating condition the contact of the circuit breaker remain अगर normal condition दे जड़े contact circuit breaker कि उन्दे ख्लोस्ट हों दे open हों दे हैं या semi-closed हों दे जड़े बिल्कुल सिंपल आणसर है जी जड़ोसा डेकोल सरकट under normal operating condition दे विच है तो उस विले जड़े circuit breaker दे जड़े contact हों close हों दे है ति option first is the right answer आगया next question है कि fuse perform की करदा है fuse perform की करदा है option है सा decode detect the function detect the function a function हो detect करदा है या circuit near COP function का दा है जा sir करण नो interrupt है कर दा है बोद detect and and interrupt function यान कि दोनों काम काम गता है एक स fault नों डिटक्ट करता है एक उन्हों से interrupt भी कर देल्स तो none of the these इस इज़ा right answer है option third आसा आजाना साथ तो भोद detection and interruption function एcendo near gate of the function function काम करदा है fuse उस सोबात next question है question number 6 है जिसे विच है कि जड़ा circuit breaker perform the function जड़ा circuit breaker है वो की perform कर दा है उस दा की काम है circuit breaker perform the function की काम कर दा है detection only सिर्फ fault no detect कर दा है यह circuit interrupt only कर दा है यह बोथ detection and interruption कर दा है circuit no यह नन आफ दा दीज तो जड़ा सड़े को circuit breaker है एक ही कर दा है circuit no interrupt कर दा है circuit no interrupt कर दे ले यसी use कर दे है circuit breaker करते option जड़ा second is the right answer आजएगा उस वाद the next question है when a fault occur in the power system जोदो power system दे विच कोई fault आंदा है circuit breaker की हो जड़ा open automatically हो जड़ा ज़ा इस open इनो manually कर दे है ज़ा open by the remote control है ज़ा none of the above जोदो fault आंदा है power system जोदो power system दे विच कोई fault आंदा है ते option first is the right answer आजएगा उस तो बाद the next question है कि circuit breaker is able to open under जड़ा circuit breaker है वो किस condition दे विच ओपन होंदा है circuit breaker उनो असी non-load the conditions कर दे है load conditions कर दे है जब fault conditions कर दे है जब all of the above इससे जड़ा right answer आजएगा जड़ा circuit breaker है वो असी use कर दे है जी all of the above means कि non-load condition में तामी असी circuit breaker नो open कर दे है अगर उस दे उपर load होएगा तामी असी circuit breaker नो open कर दे है अगर उस दे विच fault condition है fault है तामी असी open कर दे है बस एही difference हुनदा है जी isolator ते circuit breaker चाहिए isolator हमेशया non-load ते operator किता जन्द है isolator लेकिन जड़ा circuit breaker है वो जड़ा सी उन्हों यूज़ कर दे है non-load condition दे भी use कर दे है load condition दे है ज़ फाल्ट कर दे है ते फाल्ट कर दे है open अंडर नो-load condition लोड कंडिशन दी फॉल्ट कंडिशन तिनो चैनल कंडिशन ही उस इन्हों यूज कर लगने के लिए आप कर दें पर जड़ी फाल्ट है उसनों डिटेक्ट कर दिया है तो अप्शन थर्ड इस दा राइट आंसर आ गया नेक्स्ट कोश्चन है जिस्दे वेच्छे की एन एर इस स्वरी आर्क एन आर्क इस प्रडूस्ट वेन दा स्विच ओफ हाइ वोल्टेश एन लार्ज करेंट जदो हैं हाइव उल्टेश से लार्ज करेंट दा जड़ा स्विच्च पर नों ऑन कर देए ताकी उदे है उसर वेच्छे आर्क जड़ी कोश्ट ओन दिया है तो option है कि arc is produced, arc जड़ी produced हों दिया है जदो switch हों है high voltage से large current दे की कर दे है open कर दे है या closed कर दे है या open और closed कर दे है जड़ा right answer है option first आजाने जड़ी high voltage से large current जड़ा right answer आजेगा तो अगर तो अगर तो वीडियो अच्छी लगी ते वीडियो लाइक को शेर जुरूर करना तनवाद जाहिए